नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से ऐसे CSC-VLE जिन्होंने आधार यूसीएल सेवा केंद्र के लिए आवेदन किया था और उनका मशीन रजिस्टर हो गया है, वे काम करना स्टार्ट कर चुके हैं। यहाँ पे उन लोगों को वेरीफायर डिटेल देना बहुत ही ज़रूरी है। तो वेरीफायर डिटेल का फॉर्मेट क्या होगा और कैसे आप लोग पूरी जानकारी को अपडेट करेंगे, इसके संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ। इसके अलावा यहाँ पे जो आपको प्रोफार्मा दिया गया है वेरीफायर के डिटेल को भर के सबमिट करने के लिए, इसके संबंधित मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूँ कि कैसे आप लोगों को इस फॉर्म को भर के साथ में इसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको अटैच करके कैसे जमा करना है ताकि आपका सेंटर निरंतर चलता रहे, फ्यूचर में बंद ना हो। ऐसे CSC-VLE जिन्होंने अभी तक Target is possible के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों अगर आप लोगों के पास इसका फॉर्म नहीं है एमएस ऑफिस में, तो मैं इसका फाइल भी आपको दे दूंगा इसी वेबसाइट पे gadgetsupdateshindi.com में। वैसे तो आपके पास ये फाइल ईमेल के माध्यम से आ गया होगा, लेकिन इसे कैसे भरना है और कैसे जमा करना है ये जानकारी आप लोगों को ले लेनी चाहिए, बहुत ही आसान है। इसके अलावा ऐसे CSC-VLE जिनका क्रेडेंशियल फाइल बन गया है लेकिन मशीन रजिस्टर नहीं हुआ है, वे लोग इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। इसके संबंधित मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी है। इसके अलावा आधार यूसीएल सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना हो तो यहाँ पे ये आर्टिकल पोस्ट आप खोलेंगे तो यहाँ पे credential file, Aadhaar UCL software, registrar file, master data file के संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस आर्टिकल पोस्ट में मिल जाएगी। चलिए इसकी जानकारी हम लोग लेते हैं। लोग आपके पास जो यहाँ पे वेरीफाई के संबंधित जो लेटर जमा करना है, ऐसे फॉर्मेट दिया होगा जहाँ पे आपको अपना डेट यहाँ पे ऊपर भर लेना होगा। इसके अलावा जिस वेरीफायर का यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आप दे रहे हैं उनका नाम यहाँ पे आप लोगों को टाइप कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे वेरीफायर का नाम, वेरीफायर किस पद पे रिटायरमेंट है उस पद का नाम, इसके अलावा वेरीफायर का एड्रेस, वेरीफायर का मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे आप लोगों को दर्ज कर लेना होगा। यहाँ पे उनका पूरा पता दर्ज कर लेना होगा। इसके अलावा यहाँ पे पूछ रहा है you may kindly consider to engage, तो यहाँ पे वेरीफायर के संबंधित जानकारी दे देनी होगी। इसके अलावा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे रिज्यूम मांगा जा रहा है जो कि वेरीफायर का ही होगा। इसके अलावा आधार कार्ड वे तो आपको मिल जाएंगे, वोटर आईडी कार्ड भी आप मांग सकते हैं। ये होता है रिटायरमेंट सर्टिफिकेट। रिटायरमेंट सर्टिफिकेट उनके पास मिला होगा, जो भी गवर्नमेंट जॉब से रिटायर होंगे उनको एक सर्टिफिकेट दिया गया होगा, उस सर्टिफिकेट का फोटो कॉपी आप लोगों को ले लेना होगा ले लेना होगा। साथ ही साथ Aadhaar card, voter ID card और बैंक पासबुक की फोटो कॉपी उनकी ले लेनी होगी इसमें अटैच करने के लिए। अब आप लोगों को क्या करना होगा, गूगल खोल लेना होगा और गूगल में सर्च कर लेना होगा सिंपल रिज्यूम। आप लोग गूगल के मध्यम गूगल के माध्यम से ऑनलाइन रिज्यूम बना सकते हैं और रिज्यूम बना के आप लोगों को सबमिट कर देना होगा, या फिर आप चाहें तो पेज मेकर या फिर एम एस ऑफिस में भी आप लोग थोड़ा सा एक रिज्यूम बना सकते हैं। उन वेरीफायर के संबंधित जानकारियों को एक साथ दर्ज करके एक बायोडाटा बना लीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट है एक फाइल में अटैच करके उसको आप लोगों को आगे प्रेषित करना होगा। उसके बाद ही आपकी यूसीएल मशीन लंबे समय तक चल सकेगी। अगर आप काम करना स्टार्ट कर चुके हैं और इस पर ध्यान नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं आपकी मशीन डी रजिस्टर हो जाएगी और आप आधार यूसीएल में काम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन मांगे गए हैं उन सभी इन्फॉर्मेशन को आप लोग अपडेट करा दीजिए और बहुत ही सिंपल और साधारण स्टेप है। बस आप लोगों को किसी भी गवर्नमेंट जॉब से रिटायरमेंट व्यक्ति से उनका retirement certificate, voter ID card, Aadhaar card और बैंक पासबुक संबंधी जानकारी और रिज्यूम आप लोगों को बना लेना होगा। एक फ़ोटो भी आप लोग अवश्य रख लें वेरीफायर का और इसके संबंधित जो भी जानकारी है आप लोग यहाँ पे अपडेट कर देंगे। यहाँ पे नीचे वीएलई का नाम भी रहेगा, आप लोग यहाँ पे वीएलई का नाम टाइप कर देंगे, इसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा या फिर चाहें तो आप लोग डायरेक्टली यहीं से एडिट करके फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये समस्या बहुत CSC-VLE की थी जो कि बार बार व्हाट्सअप पे कमेंट कर रहे थे। इसके अलावा वीडियो के सेक्शन में भी बहुत सारे कमेंट आए थे वेरीफायर के संबंधित, तो इसलिए मैंने इस वीडियो को विस्तारपूर्वक बता दिया है। इसके अलावा आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो भी आप लोग बेहिचक कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप आधार यूसीएल में काम करना स्टार्ट कर चुके हैं या नहीं, इसके संबंधित आप लोग कमेंट के माध्यम से ज़रूर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आप लोग गैजेट्स अपडेट पे लगातार विजिट करते रहिए। यहाँ पे आधार यूसीएल और सीएससी के संबंधित केंद्र सरकार, राज्य सरकार के संबंधित जो भी नई योजनाएं जारी की जाती हैं उसकी अपडेट आप लोगों को लगातार इस पर मिलती रहती हैं। तो आप लोग gadgetsupdateshindi dot com को जरूर फॉलो कीजिए। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।